Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot 786। कैसे हैं आप लोग? आई होप खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, हैप्पी रहें, पॉजिटिव रहें। डियर, आज का जो टॉपिक है वो है कि आपकी लाइफ में hastakshep karne wale लोगों का karma क्या होने वाला है। तो जिन लोगों की लाइफ में कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने hastakshep किया है, तो उन लोगों का karma क्या होने वाला है, उन लोगों को क्या karma मिलने वाला है, यूनिवर्स उनको क्या सजा देने वाली है, आज का टॉपिक इसी बात पर है। ओके, तो चलिए, ये एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना रख लीजिए, बाकी को स्किप कर दीजिए। जरूरी नहीं कि सभी से रेजोनेट करे, और डियर कर भी सकता है, ठीक है। यहाँ से है ten of wands, the hanged man, four of cups, the moon. चलिए और देख लेते हैं। प्लीज डिवाइन गाइड करें, प्लीज डिवाइन गाइड करें। Okay, ten of swords, eight of swords, temperance, five of wands, three of swords, hundred percent, eight of cups. Next card है किंग ऑफ पेंटिकल्स। लीजिए, आ गया karma का कार्ड। तो हंड्रेड परसेंट उस इंसान को क्या karma मिलने वाला है जिसने आपकी लाइफ में hastakshep किया है। Okay, eight of pentacles, six of pentacles, the lovers, यहाँ से है टू ऑफ सोर्ड्स। ओके, तो कार्ड्स आपको दिख रहे होंगे डियर। चलिए साइन आपको मैं बता देती हूँ। यहाँ पर जो साइन है, सबसे पहले तो यहाँ पर कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस, तो कर्क, वृश्चिक, मीन राशि है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, एरीज, लियो, सेजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि है। और यहाँ पर है लवर्स का कार्ड, तो जेमिनाई। तो ये राशियाँ हैं, लेकिन एनर्जीज अगर आपसे मैच होती है तो राशि मायने नहीं रखती है। ओके, यहाँ से बॉटम की energy the emperor, six of swords. चलिए रीडिंग को शुरू करते हैं।
देखिए, आपकी लाइफ में hastakshep karne wale लोगों का karma क्या होने वाला है, क्या karma मिलेगा जिन्होंने आपकी लाइफ में बिना वजह hastakshep किया था या फिर कोई प्रॉब्लम क्रिएट करी थी, तो उन इंसान को उनका क्या karma मिलने वाला है। ठीक है, तो टॉपिक आपके समझ में आ गया होगा डियर। ऐसा लग रहा है पास्ट में आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग थे। देखिए, एनर्जीज हर किसी के लिए अलग-अलग हो सकती है, आपके लिए कुछ अलग हो सकती है, किसी और के लिए, क्योंकि ये कलेक्टिव लेवल पर है, ठीक है, personal reading नहीं है। तो यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपकी लाइफ में कुछ ऐसे लोग थे जो बहुत ज़्यादा hastakshep करते थे या फिर उनके hastakshep से आपकी लाइफ जो है उसमें बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ गई थी। हो सकता है कि thirdparty इन्वॉल्वमेंट हो या फिर कोई फैमिली से ही कोई इन्वॉल्व हो, है ना, जिसके कारण आपका जो रिश्ता था कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा आपको, बैलेंस ख़राब हो गया, लड़ाई झगड़े बहुत हुए हैं। और क्लियर ये दिख रहा है कि जिसके साथ में भी आप थे, आपके पार्टनर के साथ में या आपकी जो मैरिज लाइफ थी, वहाँ पर भी बहुत सारे hastakshep करने की वजह से ये रिश्ता जो है, आप लोगों का जो रिश्ता था वो टूट सा गया है। कहीं ना कहीं आप स्टक हो गए थे, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में चले गए थे डियर। ये सारी चीज़ें यहाँ पर दिख रही है। उस इंसान का karma क्या होने वाला है, तो यहाँ से karma का कार्ड निकला है, तो क्लियर है कि उस इंसान का अब karma का वक्त शुरू हो गया है। कहीं ना कहीं समय का जो पहिया है वो घूमेगा और उस इंसान को उसका karma मिलने वाला है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी लवर्स का कार्ड है, दो प्यार करने वालों के बीच में उन्होंने जो तकलीफ डाली है, जो, अ, hastakshep किया है, उसका उनको karma तो मिलना ही होगा। देखिए, यहाँ पर मेरे व्यूअर्स जो हैं, आप बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, जिसके कारण वो लोग आपके इमोशनल का, आपके इमोशंस का फ़ायदा उठाते हैं कहीं ना कहीं। और बहुत उनको पता है कि आप किस चीज़ से हर्ट हो सकते हैं, आपको किस चीज़ से दिक्कत होती है, तो वही काम वो लोग जानबूझ के करते हैं जिससे आपकी लाइफ में कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो। यहाँ पर ये दिख रहा है और बिना बात के आपकी लाइफ में hastakshep करने की आदत है उन लोगों की। देखिए, लाइफ में ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स आई थी, ऐसे कुछ सिचुएशन आई थी कि आप जो हैं कहीं ना कहीं बहुत थक हार से गए थे। आपको ऐसा लग रहा था कि आपके साथ ही ऐसा क्यों होता है, हमेशा आपके साथ में ही ये सिचुएशन क्यों बनती है, आप ही को बुरा क्यों कहा जाता है, आप ही के खिलाफ क्यों आवाज़ उठाई जाती है, जबकि गलती किसी की भी हो, इस तरह का है। पर डियर, जो इंसान जिसकी हम बात कर रहे हैं कि आपकी लाइफ में hastakshep करते हैं, वो इंसान कभी सही डिसीजन मतलब राइट डिसीजन नहीं ले पाया, हमेशा गलत का साथ देता था। अगर आपकी गलती ना भी हो तो भी आपको उस बारे में बहुत सुनना पड़ता था या बहुत सारी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता था। क्लियर तरीके से दिख रहा है। लेकिन अगर आप इसी तरह इमोशनल रहेंगे या इमोशन से जुड़े रहेंगे, लोगों को कुछ कहेंगे नहीं या उनके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाएंगे डियर, तो ये लोग जो हैं वो आपका फ़ायदा उठाते रहेंगे, हमेशा आपके खिलाफ कुछ ना कुछ बातें बोलते रहेंगे। जब तक हम सुनते हैं तो लोग बाग हमें सुनाते रहते हैं, लेकिन जब हम रिटर्न जवाब देना सीख जाते हैं या हम उनके जो शब्द हैं, उनके शब्दों का जो रिप्लाई है वो देने लगते हैं, तो वो लोग हमसे दूर होने लगते हैं, वो लोग हमसे कटने लगते हैं। इसीलिए आपको ज़रूरत है, यहाँ पर गाइडेंस यही निकल रही है कि आपको आवाज़ उठाने की ज़रूरत है। इतना भी ज़्यादा भावनाओं में बहने की ज़रूरत नहीं है कि अगर वो आपके लिए गलत डिसीजन ले रहा है उसके बाद में भी आप उनके हस्तक्षेप को स्वीकार कर रहे हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। यहाँ यूनिवर्स आपको यही कह रही है कि उस गलत होने वाले डिसीजन पर आपको आवाज़ उठाने की ज़रूरत है कहीं ना कहीं। अगर आपसे ऐसा नहीं बन सकता है तो डियर आप किसी और का सहारा ले लीजिए। हो सकता है आपके फैमिली मेम्बर्स में कोई और लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं, तो डियर फ्रेंड्स अगर है आपका और फ्रेंड्स आपके लाइफ में hastakshep करता रहता है आपके लव लाइफ में या फिर आपके कैरियर में, तो आपको आवाज़ उठाने की ज़रूरत है, आपको आगे बढ़ने की ज़रूरत है, स्ट्रॉन्ग डिसीजन लेने की ज़रूरत है। क्लियर तरीके से जब आप डिसीजन लेंगे तब जाके वो इंसान जो hastakshep करता रहता है उसके समझ में आएगा कि आप भी कुछ एक्शन ले सकते हैं। नहीं तो वो सोचेगा हमेशा कि अरे ये तो मेरा सुनते ही चले जाता है, मैं अगर इसे गलत राय भी देता हूँ तो ये मान लेता है या मान लेती है। तो इस तरह का हो सकता है उस इंसान की सोच हो। अपने आप को स्ट्रांग बनाने की ज़रूरत है डियर। अगर आप स्ट्रांग बनेंगे, दूसरों की नहीं सुनेंगे, तो डियर आपकी लाइफ में चेंज आ सकता है, कुछ ना कुछ तो चेंज आएगा। दूसरे को आपका ये समझ लीजिए कि ये जो इंसान है जो हमेशा आपकी लाइफ में hastakshep करता है या आपकी लाइफ में प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ये क्या समझता है कि ये बहुत चालाक है या इस तरह के हैं कि इनके पास में ओवर माइंड है, ठीक है। तो ये अपने आप को माइंडेड पर्सन समझते हैं कहीं ना कहीं और दूसरों को बेवकूफ़ समझते हैं। क्यों? क्योंकि आप इन्हें कोई जवाब नहीं दे पाते, आप इनकी बातों में हाँ में हाँ मिला देते हैं, तो ये दूसरों को कम समझने लगे हैं। आपको ज़रूरत है कि ये जो भी इंसान है जो आपको मैनिपुलेट कर रहा है या फिर जो आपको आपकी लाइफ में hastakshep करने की कोशिश कर रहा है, आपको उसके खिलाफ आवाज़ उठानी पड़ेगी। सीधे बन के रहने का ज़माना नहीं है डियर। अगर आप कुछ नहीं बोलेंगे तो वो इंसान जो है वो आपको बहुत प्रॉब्लम करेगा आपकी लाइफ में। वैसे ही पास्ट में उसने बहुत सारी प्रॉब्लम क्रिएट करी है कहीं ना कहीं। जब आप इनसे बोलने लगेंगे, तब जब आप इनके लिए आवाज़ उठाने लगेंगे कि नहीं ये चीज़ गलत है, तो देखिएगा कि ये पर्सन खुद आपसे कटेगा, खुद आपसे दूर होने लगेगा। यहाँ पर कुछ लोगों के लिए मदर इशूज लग रहा है क्योंकि मदर की एनर्जी आई है डियर, तो मून का कार्ड भी निकला है, तो हो सकता है मदर इन लॉ हो या फिर मदर हैं कुछ लोगों की लाइफ में जो हमेशा hastakshep करती रहती हैं कुछ बातों को लेकर डियर, लेकिन ऐसा hastakshep नहीं कि कुछ अच्छा हो, जबकि दो लोगों में फ़र्क करने वाला hastakshep मुझे यहाँ पर दिख रहा है। हो सकता है कि आपके हिस्से में हमेशा बेकार hastakshep होता हो जबकि आपकी गलती नहीं रहती है उसके बावजूद, तो इस तरह की एनर्जी बहुत ज़्यादा दिख रही है। अगर आपके लाइफ में किसी का बहुत ज़्यादा hastakshep है, तो ये रीडिंग डियर आपके लिए है, ठीक है। जिनको पता है कि कोई आपकी लाइफ को अपने हिसाब से चलाने की कोशिश कर रहा है या बहुत ज़्यादा मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है या फिर अपना कंट्रोल बना के रखा उस, रखा है उस इंसान ने, तो डियर ये रीडिंग आपके लिए ही है हंड्रेड परसेंट। देखिए यहाँ ये लग रहा है कि इनके hastakshep करने से आपकी लाइफ में बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ा, आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा, ऐसे शब्दों को सहन करना पड़ा जो असहनीय थे, जिसका दर्द आपसे सहा नहीं जाता। मतलब इन्होंने कुछ ऐसे बुरे शब्द भी आपको सुनाए हैं जिससे आपका दिल जो है कहीं ना कहीं टूटा है। क्यों? क्योंकि इस इन इस इंसान ने, जिसकी हम बात कर रहे हैं कि आपकी लाइफ में hastakshep किया है, इन इंसान ने आपको सोचा कि आप कुछ बोल नहीं सकते, आप इनके खिलाफ आवाज़ नहीं उठा सकते, तो इन्होंने आपको बांध के रखने की कोशिश करी, अपना कंट्रोल आपके ऊपर रखने की कोशिश करी, आपको दर्द में लाने की कोशिश करी, अपना पूरा पूरा फोकस कंट्रोल जो है आपके ऊपर ही बना के रखा कहीं ना कहीं, और आपके लाइफ में इतने सारे ऑप्शंस लेके आ गए कि आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई है। यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। थ्री ऑफ सोर्ड्स का कार्ड यही बता रहा है कि ये पर्सन जो है इन्होंने आपके दिल को बहुत ज़्यादा ठेस पहुंचाई है, बहुत ज़्यादा तकलीफ दी है, और इस hastakshep करने के कारण यहाँ पर दिख रहा है बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े हुए हैं। अगर कोई मैरिज पर्सन है तो डियर आपकी मैरिज लाइफ ख़राब करने में इस hastakshep व्यक्ति का बहुत ज़्यादा हाथ रहा है। इन्होंने कुछ ऐसे hastakshep किए हैं कि जो आपकी पर्सनल लाइफ थी उसको ख़राब कर दिया है, मैरिज को तुड़वा दिया है, डिवोर्स तक की आ, सिचुएशन बना दी है। आप बहुत ज़्यादा बर्डन फील कर रहे हैं अभी। और यहाँ पर ये दिख रहा है कि आपका पार्टनर जो है, जो कभी गुस्सा नहीं करता था या कभी आपको ईगो नहीं दिखाता था, वो बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक हो गया है। बहुत ज़्यादा गुस्सा करना, बहुत ज़्यादा अपने काम पर ध्यान देना, वर्कहोलिक हो गए हैं आपके पार्टनर, कहीं ना कहीं आपसे कट गए हैं और अपने काम पर बहुत ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। मतलब पैसा कमाना है, एक फाइनेंस के लिए वर्क करना है, मतलब कुछ ना कुछ करना है, पर डियर आपको टाइम नहीं देना है। क्यों? क्योंकि जिस इंसान ने भी hastakshep किया है उन्होंने इनके माइंड को इस तरह से मैनिपुलेट कर दिया है, इस तरह से भड़का दिया है कि ये पार्टनर आप पर ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। इनका पूरा फोकस जो है पैसे के ऊपर, दूसरों के ऊपर, ऑप्शंस के ऊपर लगा दिया है। तो ये जो भी इंसान है ना, बहुत बुरी तरह से नेगेटिविटी फैला रहा है आप दोनों के इस रिश्ते में। कुछ लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है मदर इन लॉ हो सकती है या फिर mother in sister in law हो सकती है, कोई भी हो सकता है। आप अपनी सिचुएशन के हिसाब से ले लीजिए कि कौन है जिसके कारण आप खुल के नहीं बोल पा रहे हैं उन लोगों से और ना ही आप उनसे जीत पा रहे हैं, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि अगर आप उनके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं या कुछ बोलते हैं डियर, तो हो सकता है कि फैमिली इशू हो सके या फिर लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। तो आप उनको कभी कुछ कहते नहीं हैं, सहते जाते हैं, जो भी वो hastakshep करते हैं आपकी लाइफ में उसको आप सहन कर लेते हैं कि जाने दो, घर का मामला है, बाद में देख लेंगे, इस तरह का दिख रहा है। काफ़ी लोगों की लाइफ में तो कोई बाहरी लोग हैं, जैसे हो सकता है उनके फ्रेंड सर्कल से हो, हो सकता है कॉलेज से हो, स्कूल फ्रेंड्स हों, तो इस तरह के लोग दिख रहे हैं जो बिना बात के आपकी लाइफ में hastakshep करते आए हैं। आपका कैरियर का मामला हो या फिर आप कुछ परचेस करना चाहते हो तो हमेशा रोका टोकी करना, परेशान करना, अपना ही मतलब अपना डिसीजन पहले रख देना, अपने से पहले, मतलब आपकी जो इच्छा है उसको मारकर वो इंसान अपनी इच्छाओं को प्रकट कर देता है कहीं ना कहीं। तो इससे आपको बहुत ज़्यादा हर्ट भी होने लगा है, बहुत ज़्यादा ऐसा लगने लगा है उन फ्रेंड्सों के साथ में जो आपकी लाइफ में hastakshep करते हैं कि इनके साथ में आपका आगे का फ्यूचर नहीं हो सकता। तो आप उन फ्रेंड्सों से कटने लगे हैं, बैलेंस बनाने की कोशिश करने लगे हैं, कहीं ना कहीं हटते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ यही दिख रहा है कि बैलेंस बनाना चाह रहे हैं, बैलेंस बना कर रखना है अपनी लाइफ में, बैलेंस बनाना चाहते हैं, आपको सैड नहीं रहना है। अब आप कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा आप सैड एनर्जी में रह चुके हैं, बहुत ज़्यादा त्रस्त हो चुके हैं इस लाइफ से। हो सकता है जिनका भी आपकी लाइफ में कंट्रोल है या फिर hastakshep है, वो आपको इतनी आज़ादी, इतना फ्रीडम नहीं देते थे या फिर आपको इतना पैसा नहीं देते थे कि आपका खर्चा पूरा हो सके। तो कहीं ना कहीं आप भी इस बंधन से मुक्त होना चाहते हैं। आप चाहते हैं एक आज़ाद ज़िंदगी, आप चाहते हैं कि आपकी लाइफ में खुशियाँ आएँ, क्योंकि आप यहाँ पर स्टक हो गए हैं, बर्डन फील कर रहे हैं अपनी लाइफ में। अब आप न्यू स्टार्ट चाह रहे हैं कहीं ना कहीं, और बैलेंस का कार्ड है तो बैलेंस तो आप हंड्रेड परसेंट बनाना चाह रहे हैं, चाहे जो भी सिचुएशन है। देखिए, ये जो इंसान था जिसने आपको hastakshep किया था, इनकी एनर्जी ऐसी है कि ये बहुत ज़्यादा चोट पहुंचाते हैं, बहुत ज़्यादा लोगों को चीट करना इनकी आदत है, धोखा देना इनकी आदत है। और ये ऐसा लग रहा है कि ये अरमानों को तोड़ा गया है, कहीं ना कहीं इन्होंने आपके अरमानों को तोड़ा है, आपके जो ख्वाब थे उनको तोड़ने की कोशिश करी है, आपको तकलीफ़ देने की कोशिश करी है। तो ये जो भी hastakshep करने वाला इंसान है बहुत मैनिपुलेट इंसान लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि इनकी एनर्जी जो है बहुत ज़्यादा नेगेटिव है, आपके ट्रस्ट को तोड़ा है डियर। इनके hastakshep करने से काफ़ी लोगों की लाइफ जो है बर्बाद हो गई। उन लोगों के बिहेवियर से आपने बहुत सारे ऐसे डिसीजन ले लिए जो बिल्कुल रॉन्ग थे, जो आपके लायक नहीं थे। यहाँ पर मुझे क्लियर तरीके से दिख रहा है कि लव लाइफ में भी ऐसे कुछ डिसीजन थे जो आपको लेने थे, लेकिन इस hastakshep करने वाले व्यक्ति ने आपकी लव लाइफ में इस तरह का जहर घोल दिया कि आपका जो दिल था वो टूट गया। थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है और बहुत ज़्यादा तकलीफ में आ गए। डियर, क्या karma मिलेगा उस इंसान को जिसने आपका दिल तोड़ा है? तो डियर, ये दिख रहा है कि शुरुआत तो शुरू हो गई है, क्योंकि यहाँ से karma का कार्ड निकला है। इतने सारे जो गुनाह करे हैं इन्होंने, जो तकलीफें दी है, उसका उनको एक ऐसा karma मिलने वाला है कि ये खुद महसूस करेंगे कि इन्होंने आज तक कभी किसी का भला नहीं करा, हमेशा बिना वजह दूसरों की लाइफ में टांग अड़ाने की कोशिश करी है। कहीं ना कहीं ये रियलाइज होने वाला है इस hastakshep करने वाले इंसान को। देखिए क्यों, क्योंकि ये हमेशा ईगो में रहे, जो भी इंसान था ये हमेशा ईगो में रहते थे, हमेशा गुस्सा इनके अंदर रहता था। अगर आप अच्छे से बात कर रहे हैं, आप या आपका पार्टनर, तो डियर ये आपको हंसता खेलता देखकर बहुत ज़्यादा जेलस होता था जो भी इंसान है, और उसको ऐसा लगता था कि आप क्यों हंस रहे हैं, आप इतने हैप्पी क्यों हैं, आपकी लाइफ में इतनी खुशियाँ क्यों हैं, तो वो उसको जेलसी होती थी कहीं ना कहीं। इसलिए उस इंसान ने आपकी लाइफ में hastakshep करना शुरू कर दिया, आपकी छोटी छोटी सी खुशियों को दुख में बदलना शुरू कर दिया, आपको दर्द देना शुरू कर दिया, आपके पार्टनर का दिमाग जो है, ब्रेन जो है, उसको वॉश करना शुरू कर दिया, अच्छी मेमोरीज को मिटा कर नेगेटिव एनर्जीज को भरना शुरू कर दिया। तो ये hastakshep करने वाला जो भी इंसान है इसको बहुत बुरी तरह से karma मिलता हुआ दिख रहा है। सबसे पहले तो इनका हेल्थ का ऐसा लग रहा है, हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम इनकी लाइफ में आने वाली है। हो सकता है कि हार्ट अटैक की कोई प्रॉब्लम हो, या फिर इनकी लाइफ में पहले इनको कोई हार्ट अटैक आया था जिसके कारण ये जो पर्सन है अभी इतना स्ट्रेस नहीं ले रहे हैं, इतना तकलीफ नहीं कर रहे हैं, अपने आप को आराम कर रहे हैं, खा रहे हैं और सुकून से सो रहे हैं। लेकिन डियर अगर ये पर्सन इसी तरह की एनर्जी में रहे, दूसरों को मैनिपुलेट करना है, दूसरों को भड़काना है, दूसरों के बारे में नहीं सोचना है, तो डियर इस इंसान की हेल्थ को फ़र्क पड़ सकता है। देखिए यहाँ पर दिख रहा है कि और उसके साथ में क्या होने वाला है। hastakshep करने वाले इंसान का सबसे पहले तो जो ईगो था, जो घमंड था, पैसे का घमंड था इन्हें, या फिर खूबसूरती का घमंड था, तो डियर वो टूटता हुआ दिख रहा है। दूसरों से हमेशा ये इंसान जलते थे, दूसरों के लिए हमेशा बुरा बोलना, तो आज इनका जो karma है कहीं ना कहीं इनकी जो प्रॉब्लम्स है वो सब इनके सामने वापस आ रही है। इस इंसान ने जब आपको आपके लाइफ में hastakshep करना शुरू किया था डियर, तब इसने नहीं सोचा कि दूसरों को दर्द देना, दूसरों को तकलीफ देना, दूसरों की लाइफ में बिना वजह कूदना गलत बात होती है। आज जब खुद को तकलीफ मिल रही है, आज जब खुद को karma मिल रहा है, खुद के पास पैसे रुपए कुछ नहीं बचे, कहीं ना कहीं यूनिवर्स इनको बहुत अच्छे से सबक सिखा रही हैं और यूनिवर्स बता रही हैं कि इनको लाइफ में क्या क्या तकलीफें सहन करनी पड़ेगी। इनके थॉट्स जो हैं, दो दो थॉट्स इनके चेंज होंगे, कभी कुछ और सोचेंगे कभी कुछ और, मतलब एक डिसीजन पे नहीं रह पाएंगे ये इंसान जो भी है, चाहे मेल है या फीमेल है डियर। इनको फाइनेंशियली भी बहुत प्रॉब्लम होने वाली है और ये अब आगे की तरफ मूव करना तो चाह रहे हैं, लेकिन इनकी लाइफ में तरक्की नहीं आएगी क्योंकि इन्होंने काफ़ी साल आपको रुलाया है, काफ़ी दिक्कतों के साथ में आपको ज़िंदगी जीनी पड़ी है डियर। क्लियर तरीके से दिख रहा है काफ़ी लोगों की लाइफ में कि जब आप और आपका पार्टनर हैप्पी रहते हैं तब ये hastakshep करने वाला इंसान जो है आपकी लाइफ में कुछ ऐसे जहर घोल देता है या कुछ ऐसा बुरा पल ले आता है जिससे आपकी लाइफ जो है हैप्पी रहने की जगह सैड हो जाती है। क्लियर दिख रहा है, लेकिन इनको karma तो मिलेगा डियर। ये एक जगह अपने आप को फंसा हुआ पाएंगे और इनको ऐसा लगेगा कि ये कहीं फंस गए हैं, इनकी लाइफ में खुशियाँ कहीं रही नहीं हैं। टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी बता रहा है कि असहनीय दर्द, तकलीफ, दिक्कतों का सामना इनको करना पड़ेगा।
और ये अब ईगो को छोड़ते हुए दिख रहे हैं। अगर इनकी लाइफ में वो hastakshep karne wali लेडी जो है वो मदर थी तो डियर क्लियर तरीके से इस पार्टनर की हीलिंग अब हो जाएगी, ठीक है। क्योंकि ये जो पार्टनर है इनकी अगर मदर है वो hastakshep karne wali, तो डियर इनको समझ में आएगा कि इन्हों इनके कारण ही आप दोनों की लाइफ जो है ख़राब हुई है कहीं ना कहीं। और आपके पार्टनर को अब एहसास होगा कि इन्होंने क्या खो दिया, इन्होंने आपको अगर छोड़ दिया है या ब्लॉक कर दिया है या आपसे लड़ाई झगड़े कर लिए हैं या आपसे दूर चले गए हैं या आपसे बात नहीं कर रहे हैं, तो डियर अब ये पर्सन रियलाइज़ करेंगे इस सिचुएशन में आने के बाद में, मून की एनर्जी में आने के बाद में ये रियलाइज़ करेंगे कि इनकी लाइफ में जो खुशियाँ थी, जो प्यार था, वो कहीं ना कहीं इस hastakshep karne wale इंसान की वजह से ही आज वो इंसान जो है, आपके जो पार्टनर हैं वो स्टक है। तो ये चीज़ यहाँ पर बहुत ज़्यादा निकल के आ रही है। आई होप इस रीडिंग से आप लोगों को कोई ना कोई गाइडेंस मिला होगा। चलिए हम कुछ मैसेजेस देख लेते हैं कि उस इंसान को क्या karma मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ से फर्स्ट कार्ड है क्वेश्चन। तो डियर वो अपने ही सवालों में उलझता चला जाएगा, उसको ऐसा फील होगा, ऐसा रियलाइज होगा कि उसने क्या ऐसा क्या गुनाह किया कि जो उसकी सारी खुशियाँ जो है वो लुट गई है। तो वो रिग्रेट फील करेंगे। डियर यहाँ से रिग्रेट का कार्ड है, तो वो जो आपके पार्टनर की लाइफ में या आपकी लाइफ में जो hastakshep कर रहा था, काफ़ी टाइम से इस रिश्ते को बिगाड़ने की कोशिश कर रहा था, तो डियर अब वो पर्सन रिग्रेट फील कर रहे हैं। मैच्योरिटी, तो डियर मैच्योरिटी का कार्ड है, तो हो सकता है कि अब इनके अंदर बहुत ज़्यादा समझदारी आने वाली है, कुछ अच्छी चीज़ें आने वाली है जिसके थ्रू ये पर्सन चेंज होंगे। गिव अप, तो डियर ये यूनिवर्स पर गिव अप कर रहे हैं और इनको पता है कि इन्होंने जो गलत किया है उसकी गलती की माफ़ी इन्हें नहीं मिलेगी, फिर भी ये बोल रहे हैं give me a one chance. तो कहीं ना कहीं ये आपसे एक चांस मांग रहे हैं। इनको रियलाइज़ हो गया है कि आपका और इनका जो कनेक्शन है वो बिल्कुल सही है, लेकिन यहाँ पर दूसरे लोगों के कारण, दूसरे लोगों की दिक्कतों के कारण आप दोनों जो हैं, मेरे व्यूअर्स और उनके पार्टनर, आप दोनों एक नहीं हो पा रहे हैं। हाई वाइब्रेशन, डियर आपको हाई वाइब्रेशन में आने की ज़रूरत है। जब आप हाई वाइब्रेशन में आएंगे तो देखिएगा कि बहुत सी ऐसी चीज़ है जो आपके पार्टनर को सही कर सकती है और उस hastakshep karne wale इंसान को अलग कर सकती है। रेडी, तो कहीं ना कहीं आपके पार्टनर आपसे कह रहे हैं कि रेडी रहिए, वो बहुत जल्द इस hastakshep karne wale इंसान की लाइफ से निकलेंगे और आपके साथ में कुछ ना कुछ new बिगनिंग जरूर करेंगे। हंड्रेड परसेंट वो new बिगनिंग करेंगे। बेटर का कार्ड है, तो कहीं ना कहीं इनको बेटर फील होता है।
तो डियर यहाँ पर दिख रहा है फ्यूचर प्लानिंग। तो ये आपके साथ में फ्यूचर प्लानिंग तो करना चाहते हैं, पर ये hastakshep karne wala जो इंसान है ये करने नहीं दे रहा है। जब भी ये कोई राइट डिसीजन लेते हैं, आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं या आपकी तरफ आना चाहते हैं, तो ये इनको रोक लेती हैं या कुछ ऐसा ब्रेन वॉश कर देती हैं, मैनिपुलेट कर देती हैं कि आपके पार्टनर की एनर्जीज जो है, जो कदम बढ़ रहा है वो अचानक से पीछे की तरफ हो जाते हैं। कहीं ना कहीं इस hastakshep karne wale इंसान के कारण आप लोगों की हेल्थ पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है। क्लियर तरीके से दिख रहा है कि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हेल्थ आपकी ख़राब हुई है। यहाँ से है डिवाइन यूनिवर्स। तो डियर आप यूनिवर्स पे ट्रस्ट करते हैं कि ये जो भी इंसान है जो आपकी लाइफ में hastakshep कर रहा है किसी तरह से आपकी लाइफ से चला जाए, जिसने आपकी लाइफ को इतना ज़्यादा कंट्रोल करके रखा है, इतना ज़्यादा कि आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। तो आप में से काफ़ी लोग इनके कंट्रोल से बाहर निकलना चाहते हैं, नई चीज़ों को, नए रिश्तों को एक्सेप्ट करना चाहते हैं, पर डियर निकल नहीं पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर मुझे एनर्जी ऐसी फील हो रही है कि जिस भी इंसान का hastakshep आपकी लाइफ में है बहुत स्ट्रांग हो सकता है। हो सकता है कि आप दोनों ही को डिपेंडेंसी में हो, आपके पार्टनर भी और आप भी इनके ऊपर डिपेंड हो, तो ये अपने उस चीज़ का बहुत ज़्यादा फ़र्क आपको दिखाते होंगे या रौब अपने आप को बहुत दिखाते होंगे, जिसके कारण आपको इनके पास में दब के रहना पड़ता है। वहाँ उस जगह पर आपको बर्डन भी फील होता है, आपको ऐसा लगता है बंधा बंधा सा, मगर आप लोगों की कुछ मजबूरियाँ हैं, कुछ ऐसे रिश्ते हैं कि वहाँ पर आपको रहना ही पड़ता है। जो इंसान आपकी लाइफ में hastakshep कर रहा है उसका karma डियर बहुत बुरा होने वाला है, क्योंकि उसको दर्द उतना ही मिलेगा जितना वो आपको दे चुका है। जितनी सिचुएशन उन्होंने आपकी लाइफ की ख़राब करी है, लड़ाई झगड़े लगवाए थे, वो सारी सिचुएशन उनकी होने वाली है और बैलेंस उनकी लाइफ से जाने वाला है। और यहाँ से जो कार्ड निकला था, कहीं ना कहीं उन्हें हेल्थ इशू कुछ ना कुछ होने वाला है। आई होप इस रीडिंग से आप लोगों को कोई ना कोई गाइडेंस मिला होगा, रीडिंग अच्छी लगी होगी। डियर अगर रीडिंग अच्छी लगी है, कोई गाइडेंस मिला है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Bye bye.